मुश्कार साथियों दा नर्सिंग एकेड़ी यूटीब चैनल पर मैं आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों एक महधपूर्ड रिकूट्मेंट नोटिस के साथ मैं आपने मुखस मुखसी पस्तित हूं जो आप देख सकते हैं आप इस तीन पर यहां पर देख सकते हैं जो इस्टिशूट आफ अफ हेल्थ आफ एंड फेंटली वेलफेर जो भारस त्रकर का एक आटो नौमस इस्टिशूट है अंडर मिनिस्ट्री आफ हेल्थ और फेंटली वेल्फेरल का अंतरकत है में गुवर्मेंट पर इंडिया का जिसका एड्रेस है बाबा ब्यांग प्रकनात मार्क मुनरी का न्यू डेली इसका पिन कोड दिया है इन्होंने यह आपका आप देख सकते हैं फाइल रिप्रेंश नुमबर यह है और देट 3 अक्टूबर 2030 को इन्होंने एक वैकंसी प्रकाशित किया प्रिस किया है इंप्लाइमेंट न्यूज के था तो इसमें इ STR nenrvicsine करता है और जो सूचनय प्रदान करता है उसकी जनियुटी पूरी चक कि जाती है कि इतेंटिक है कि अनथेंटिक है तो हमारा प्रयास रहता है कि आप अपन्वों के सम mix हमेशा ही प्रोडियोस करें। आफ्योट्यक नोलेज्स ही आपकी प्रोडूस करें। जिससे आ जो पोश्ट है वो स्टाफ नर्स का है आप यहां पर देख सकते हैं जर जैसWow देखे हूंगे आप लोगों का जो पोस्ट है नर्सिंग ऑषर या इस्कॉन insights या स्टाफ नर्स को ग्रेट इवी बोलते हैं तो इसको ग्रेडिंग भी दिया वो लेबल 6 में है एक पोस्ट है जो अन्रिजर्व काटेगरी में है और जो जिसका रिप्रूब्मेंट प्रोसेश डारेक्ट बेस पर है और आप लोगों को कैसे अप्लाई करना ऑनलाइन माध्यम से यह एक सौर्ट डूटिश है आप यहां पर देख लिए इसके बाद इन्ह माध्यम से बचे हुए 4 5 6 7 जो ऑनलाइन माध्यम से इस लिंक के द्वारा जो रिक्रूट्मेंट का लिंक है यहां पर दिया है उसके माध्यम से आपको अपलाई करना है अब इसके बारे में डीटेल बात करते हैं दोस्तों यहां पर देख सकते हैं आपका 6 सेरील नंबर प क्या होगा तो उसके बारे में हम पूरा डीटेल जो नोटिफिकेशन में उसके तथम बात करते हैं आप यहां पर देख सकते हैं स्टाफ नर्स वन पोस्ट है अन्रिजर्व का टेगरिक लिए अन्रिजर्व का यहां पर ताप पर यह है कि जो एज लिमिट दिया गया है उस एज लिमिट तक भारत के अंतरगरस कोई भी कंडिडेट चाय वो अजर्व का हो मिंस उर Prof.it ओ एजवर कंडिट हो या Kского 2 तो एजव हो आप झैय जो आफका मरिट बनेगा तो महीं बनेगा और अरेकिव कंडिगरिये में नहीं बनेगा अगर violation रिलक्सेशन लेते हैं as per government of India norms तो आप इसके लिए इंटाइटिल नहीं है तो आप देख सकते हैं method of recruitment direct recruitment है जो आपका pay scale है pay matrix में level 6 है जो आपका basic है 35,400 से और maximum है 112,400 तक जो age limit है जिसके बारे हमने आपको बताया आपका 25 साल से अधिक age limit नहीं होना चाहिए चुकि यह post unreserved के लिए है तो सब के लिए 25 साल ही maximum age limit रखा गया है अब आईए हम educational qualification के बारे में बात करें कि क्या educational qualification होना चाहिए जिसके तर आप इसको apply कर सकते है minimum तो आपका diploma होना चाहिए minimum जो GNM है और GNM के बाद आप registered होने चाहिए should be registered as grade A nurse with state nursing council आप किसी भी स्टेट nursing council में भारत के अंतर के जितने भी स्टेट से किसी भी स्टेट nursing council में आपका registration जनुरी है डिजारेबल में क्या है अगर आप BSC nursing किये हैं तो आपको priority दी चाहिए तो यह मोटा मोटा हो गया जो आपका education qualifications related है बाकी आप यहाँ पे कुछ important dates इन्होंने दिया है देख सकते हैं commencement top online registration on the website जो हमने आपको बता दिया जो अभी continue चल दा है जो employment news में जिस दिन publish हुआ था उससे जो typing टेस्ट या interview का जो भी होगा वो आपको website के माध्यम से सुचित किया जाएगा हमने आ लेडी बता दिया आपको कैसे apply करना है चुकि staff nurse का online mode से है तो आपको online link के माध्यम से apply करना है कुछ important notification दिया मैंने आपको आ लेडी बता दिया कि जो आपका link है वो यह है https slash recruitment.nihfw.ac.in इस पर है आपको apply करने से पहले एक बार पूरे notification को अच्छे से पढ़ना है समझना है जहां भी doubt आए आप इस वीडियो को देख सकते हैं अपने doubt को दूर कर सकते हैं इसके अलावा भी अगर आपके कुछ doubt है कुछ शंका है समाधान है जिसका clear नहीं हो पा र कर सकते हैं या हमारे टेलीग्राम चैनल को जोईन करके भी आप वहां से पूछ सकते हैं कि आप apply करने से पहले कुछ ऐसी गलतिया ना करें जिसकी वज़े से आपका application reject हो यह दोस्तों हमेसा ध्यान देना है मनें बताया date time and when you have written skill examination आपको communicate किया जाएगा call letters के माध्यम से या रही और फी की आप लोगों को फी किंदा पे करना है तो आप जेख सकते हैं स्टाफनर्स का है 300 रुपए आपको फी पे करना है फी में भी paid जो आपको फी पे करना है वो डारेक्टर NISFW Payable at New Delhi through valid DD या IPO के माध्यम से यह आफ लाइन वालों के लिए है ऑनलाइन वालों के ल का अप्रिकेशन है आप पे कर देंगो उसके बाद आपका फी रिफंड किसी भी कीमत पर नहीं हो जो सेड्यूर कास्ट के कंडिडेट्स हैं सेड्यूर्ट्राइस के लिए फिजिकली हंडी के हैं फीमेल कंडिडेट्स हैं तो हलांकि यह पोस्ट अन्रिजर्ट के लिए है इसमें फीमेल के लिए है जो यह दिपार्टमेंटल कंडिडेट्स है उनके लिए कुई फी पे नहीं करना है चाहिए बीच में आप विकली चेक करते रही है जब भी डाइम मिले आजकल तो स्मार्टफोन में भी आप लॉग इन कर सकते हैं हमेशा बिना विदाउट इमेल प्री तो आप गूबल में लागिं नहीं कर सकते हैं और डूसरे अप्लिकेशन आप चला नहीं सकते हैं अपरेट नहीं कर सकते हैं तो एक वैल इमेल डी डी रखिए और हमेशा बच बिचम मिले आप यह लिए अपनो आपकली किया है उसका कोई सूचना गार्षां को तो य कोई लेना दिना हमारा नहीं है जो करने है जो कुछ इसका पूरा पीडियों पर वह आपको हो टेलिग्राम कर लिग जो अवह जो मोड से बंए इनको उनका पुरा वाम दिया है एक प्रारूब दिया है उसको प्रिंट निगाल को भरके भेश सकते हैं तो यह में में है जो एक पोस्ट है दोस्तों एक पोस्ट के लिए मैंने बता दिया क्या आपको कैसे अप्लाई करना है अब तो पर्स नहीं को इसको प्रिपार करने नेश्डिनल सरकार का है लोगों भी है तो आप अगर फिर्स नहीं करने है तो आपको सबस Special restrictions करना पड़ेगा है registration पर क्लिक करना पड़ेगा registration में क्या क्या देना है आपको 1st Name देना है battle name देना लास्ट निम देना है first name mandatory है middle name है तो दीजिए नहीं है तो नहीं दीजिए last name भी है से ही आप valid Mobile वाल नमर आप दीजिए अपना वाले टीमेल आइडी दीजिए और इसके बार सेव और नेक्स्ट पर करेंगे आपको कुछ हो सकता है तो उसके बार आपको यूजर आडी पासवर्ड मिल जागा तो इस तरीके से आपको रिच्टेशन करना एक बार आप रिच्टेशन कर लें तो इस तरीके से आप लोग अप्लासिय को होता है तो आप हमसे ठोल क्र lihat कर सकते है जो अश्य करता हूं आप लोगं को ये video पशंद आए होगा अगर पसंद आया लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और नर्सिंग से रिलेटेड हर जन्यून नोटिफिकेशन हर जन्यून सूचना हर जन्यून नॉलिज के लिए हमारे सथ बने रही है थेंक यू